दोस्तों, आपको लास्ट वीडियो ये तो याद होगी जो मैंने आपको क्यू एल ई डी के बारे में बताया था, q60d जो मैंने आपके सामने वीडियो रखी थी, Q L E D T V Samsung ने लॉन्च करी है, जहां पे आपको 100% कलर वॉल्यूम मिलता है क्यू एल ई डी टीवी के अंदर। मैंने आपको बताया था कि क्यू एल ई डी के अंदर क्वांटम डॉट टेक्नोलॉजी होती है, क्वांटम डॉट डॉट की लेयर लगी होती है, जिसमें आपको टीवी 100% कलर वॉल्यूम मिलता है q60d में। पर सैमसंग ने साथ में q70d भी लॉन्च किया है। अब q60d और q70d में अंतर क्या है? दोनों टीवी, दोनों Q, Q L E D TV है, दोनों में 100% कलर वॉल्यूम है। तो डिफरेंट क्या है, हम q60d ना लेके q70d लें, इसमें ऐसा क्या है q70d में जो q60d में नहीं है। दोनों Q L E D T V है, दोनों में 100% कलर वॉल्यूम है। और q60d में जो आपको साइज के बताया था मैंने, उसमें 43, 50, 55, 65, 75, 85 इंचज के आपको क्यू एल ई डी मिल रहे थे। बट क्यू सी, q70d में साइज कितने आ रहे हैं तो बता देता हूँ। q70d में आपको दो साइज मिल रहे हैं सिर्फ 55 और 65 इंच के अंदर। अब हम इनके अंदर और डिफरेंट के अंदर जानेंगे कि जो हम बात कर रहे थे बार बार ए आई कस्टमाइज मोड, जो q60d में नहीं था, बट q70d में आपको ए आई कस्टमाइज मोड मिल रहा है, जो कि आप अपने हिसाब से टीवी के अंदर पिक्चर सेटिंग कर सकते हो ए आई की मदद से। इसमें ए आई कस्टमाइज मोड दिया है, उसके बारे में बात करेंगे जो q70d में दिया हुआ है, क्योंकि ये पहला फीचर आपको, अ, सैमसंग के ओ एल ई डी में मिल रहा था, बट और न्यू क्यू एल ई डी मिल रहा था, बट आपको क्यू एल ई डी के अंदर भी मिलेगा, बट q70d मॉडल के अंदर। साथ में साउंड का डिफरेंट क्या किया है तो अब शुरू से लेकर अंत तक बात करेंगे, कोई स्टेप मिस नहीं करना है, साइज की, कलर की, कंट्रास्ट की, साथ में पोर्ट की, और उसके साथ में और क्या-क्या अंतर दिया है q70d में। तो शुरू से लेकर अंत देखना, कोई स्टेप मिस नहीं करना। मैं आपका LEDTVGURU, मेरा यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत।
ये टीवी आपका q70d है, Q L E D T V है और q60d से नेक्स्ट मॉडल q70d है। इसमें भी आपको 100% कलर वॉल्यूम मिलता है, फोर के टीवी है ये भी, क्योंकि इसमें भी क्वांटम डॉट टेक्नोलॉजी के साथ में ये टीवी मिलती है। क्वांटम डॉट टेक्नोलॉजी जो आपको 100% कलर डिलीवर करती है क्यू एल ई डी टीवी के अंदर में। साथ में इस टीवी के अंदर आप लगभग वास्तविक रंगों का अनुभव कर सकते हैं, क्योंकि ये एक टीवी है जो आपको, अ, पेंटोन वैलिडेशन है, जो वर्ल्ड की एक कंपनी है पेंटोन, जो कलर की एक्यूरेसी करती है। तो इसलिए आपको इसमें, अ, वास्तविक रंगों का अनुभव होगा, जो कलर्स हैं वो आपको 100% मिलेंगे। क्वांटम फोर के प्रोसेसर भी दिया है, ये अपसेलिंग भी दिया हुआ है, आप नॉर्मल कंटेंट को अपसेल कर सकते हो फोर के के अंदर। और इसमें आपको जब भी नॉर्मल टीवी आप चलाओगे तो उसको फोर के में भी अपसेल करेगा, क्योंकि क्वांटम फोर के प्रोसेसर के साथ में ये टीवी आपको मिल रहा है। S D R, S D R ten plus का इसमें सपोर्ट है, जिससे आप में कोई भी डार्क सीन में आप डि-, अ, डिटेल मिस नहीं करेंगे, प्रॉपर आपको कंट्रास्ट नज़र आएगा इस टीवी के अंदर।
अगर आप इस टीवी के अंदर और फीचर्स की बात करोगे तो इसमें और भी बहुत सारे फीचर्स दिया है। एआई कस्टमाइजेशन मोड दिया हुआ है, जो मैंने आपको फर्स्ट में बताया है। इस टीवी के अंदर आप अपने हिसाब से पिक्चर सेटिंग कर सकते हो एआई की मदद से। इसमें एआई कस्टमाइज मोड दिया हुआ है, जो अपने हिसाब से आप पिक्चर सेटिंग कर सकते हो जैसे आप देखना चाहते हो। रेफ्रेश रेट की बात करोगे हंड्रेड हर्ट्स के अंदर इसके अंदर रेफ्रेश रेट दिया हुआ है, जो पिक्चर्स फ्रेम की बात करोगे इस टीवी के अंदर में। उसके अलावा इस टीवी के अंदर अगर हम और फीचर्स की बात करेंगे, देखो इसके अंदर आप नॉर्मल कंटेंट को भी अपसेल करोगे 4K के अंदर, जैसे आप देख रहे हो तो वो भी आपको बहुत अच्छे से नजर आएगा। ये भी आपको 4K TV है, अड़तीस सौ चालीस इंटू इक्कीस साइट में इसके अंदर रेजोल्यूशन है, 4K के अंदर ही है। बस क्यू एल ई डी है तो इसमें क्वांटम डॉट की लेयर लगी हुई है, जिससे आपको कलर आपको जैसे रेड और रेड, ब्लैक और ब्लैक, वाइट और वाइट कलर जो है वो हंड्रेड परसेंट हो जाता है, जिससे टीवी का आपको देखने का वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड आपकी साथ में अगर हम इस टीवी की डिज़ाइन की बात कर लेते हैं तो डिज़ाइन में ये टीवी आपका 26 एम एम में इसका डिज़ाइन है और ये थ्री साइड बेजल लेस के साथ में दी गई है, ये आपका Q70D। तो इसमें जो है आप मोटाई अगर हाथ से लगा कर देखोगे सबसे पतला टीवी Q70D है जो Q L E D TV के अंदर, और 25 एम एम में दिया है। गेमिंग के लिए गेमिंग टीवी है भाई सबसे बेटर, क्योंकि इसके अंदर जो मोशन एक्सीलेटर दिया है वो 120 हर्ट्ज़ का दिया हुआ है इसके अंदर। तो भाई इसके अंदर आपको कुछ खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आप इस टीवी के अंदर एक गेमिंग कंसोल ले लेना और इस टीवी के अंदर खेल लेना, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा क्योंकि इसके अंदर 120 हर्ट्ज़ का वो दिया है। साथ में टाइजन इसका वो है ऑपरेटिंग सिस्टम है, टू यूएसबी पोर्ट है and four H D M I port के साथ में दिया है। होम पेज है आपका यहाँ पे, जो भी आप कंटेंट देखोगे यहाँ पे नज़र आ जाएगा, Netflix, Amazon Prime, YouTube, Google सारी ओ टी टी आ जाएंगी। और साथ में ही इसके अंदर योगा डे एंड क्लासेज भी ऐड की गई है सैमसंग की तरफ से इसके अंदर। और इसके अंदर भी सैमसंग टीवी प्लस दिया है जो hundred plus channel free of cost देख सकते हो विदाउट आप सेटअप बॉक्स इस टीवी के अंदर, ठीक है। बाकी वो जो होम पेज है वो सारे जितने वीडियो में बताए वो सारा सेम है आपका यहाँ पे। O P C sixty five XL का काम करना वो सारा कुछ है। साउंड में कुछ चेंज किया, ये इसका रिमोट है जो आपका, आपका यहाँ सी टाइप चार्जर के साथ है विदाउट बैटरी, एंड पीछे से सोलर प्लेट दी गई है, आप इसको चार्ज भी कर सकते हो बिना बैटरी का। स्लिम रिमोट है, कुछ शॉर्ट कीज भी दी गई है इस टीवी के अंदर में। साउंड की बात करोगे तो ये टीवी एआई तकनीक के साथ रियल टाइम में डायलॉग एंड बैकग्राउंड को एनालाइज मॉनिटर करता है, क्योंकि इसमें एक्टिव वॉइस एम्पलीफायर दिया है जो आपको बेहतरीन ऑडियो क्लियर, क्लियर ऑडियो देता है आपको।
Increase your family's chances of survival.
आप सुनिए जरा इस ऑडियो को। तो इसको एक्टिव वॉइस एम्पलीफायर कहते हैं, जो इसमें आपको जो साउंड है वो बेहतरीन मिलता है। साथ में क्यू सिम्फनी जैसा फीचर्स दिए गए Q70D में, जो आप टीवी की और होम थिएटर की साउंड एक साथ ले सकते हो। यहाँ पे आपको पीवीआर इफेक्ट मिलता है क्यू सिम्फनी, जैसे पीवीआर हम देखा ना, हमें एकदम साउंड एक साथ मिलती है सारी, ऐसे ही इसमें भी आपको क्यू सिम्फनी फीचर्स के साथ में टीवी और साउंड बार की साउंड एक साथ डिलीवर होती है, कोई भी लैगिंग नहीं होती है। तो इसके अंदर active voice amplifier plus Q symphony and इसके साथ में भी आपको ओ टी एस लाइट जो मैंने आपको हर बार बताया, और साउंड के ऑप्शन इसमें कुछ ज़्यादा दिए हुए हैं Q70D में। तो चार फीचर्स के साथ में दिया हुआ है, एक्टिव वॉइस एम्पलीफायर और उसके अलावा Q symphony, O T S light और साथ में अडेप्टिव साउंड। तो चारों साउंड सेटिंग दी गई तो टीवी को और भी बेहतरीन ये टी साउंड बनाता है। तो जो पीवीआर देखते हैं, टीवी लेने के बाद भाई पीवीआर देखना बंद कर दोगे कि साउंड के लिए इतने अच्छा दिया। सैमसंग टीवी प्लस एप्लीकेशन जो मैंने आपको बताया, अब इसके अंदर आपको hundred plus hundred plus channel free of cost देखने को मिलेंगे, जो रीजनल आपका यहाँ के भी है, बाहर के भी चैनल्स हैं, आप देख सकते हो इसके अंदर। और धीरे धीरे सारे चैनल ऐड होते जा रहे हैं इस टीवी के अंदर, जिससे आपको सेटअप बॉक्स लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इंटरनेट लगाइए, ओटीटी देखते हो, साथ में आप चैनल भी फ्री ऑफ कॉस्ट इस टीवी के अंदर आप देख सकते हो। तो अब इस टीवी के अंदर Q60D से Q70 साथ में इस टीवी में आपको आई कंफर्ट मोड दिया हुआ है। कुछ लोग टीवी देखते हैं तो आपको लगता है कि ब्राइटनेस ज़्यादा लग रही है, आंखों में जलन हो रही है, जैसे नाइट में देख रहे हैं, तो आई आई कंफर्ट मोड को आप ऑन कर लीजिए। आपको इसके अंदर आपकी जो भी है, जैसे दिन में देख रहे हो या रात नाइट में देख रहे हो, उसके हिसाब से ब्राइटनेस कम ज़्यादा इस टीवी के अंदर हो जाएगी और आपको देखने में ज़्यादा अच्छा लगेगा, ज़्यादा इजी लगेगा। जैसे इस पिक्चर्स को देखिए, इस इसमें आई कंफर्ट मोड के कितने फ़ायदा है। तो इस टीवी में बहुत सारे फीचर्स आपको एक्स्ट्रा डाले गए हुए हैं Q60C से। और अगर हम बात करें तो इस आप चार्ट को देखिए, तो इसके अंदर आपको O T S light, twenty volt sound है, क्यू सिम्फनी है, adaptive voice amplifier, adaptive sound pro दिया हुआ है, ए आई आपको कस्टमाइज मोड दिया गया है इस टीवी के अंदर, और मोशन एक्सीलेटर 120 हर्ट्ज़ का कर दिया, मतलब गेमिंग के लिए इसमें मोशन एक्सीलेटर बढ़ा दिया 120 हर्ट्ज़ के लिए, साउंड के चार सेटिंग दे दी है। साथ में इस टीवी के अंदर में आई कंफर्ट मोड भी आपको दे दिया है। तो ये Q70 और थिकनेस सबसे कम।